हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हमारी आज की कहानी का नाम है संस्कार। मयंक देखो ना, बाबूजी रोज अपना सामान यहाँ वहाँ बिखेरते रहते हैं। अपने कमरे में तो फिर भी ठीक है, उनका झोला डामरा तो ड्राइंग रूम तक आ जाता है। सच कहती हूँ, मन होता है किसी दिन इनका सारा सामान बांध कहीं छोड़ आऊँ। कहते हुए प्रगति अपने ससुर आनंद जी का सामान इधर उधर फेंकने लगी। सामान क्या था, कुछ पेपर, उनका चश्मा, कुछ दवा की शीशियाँ। बुजुर्ग थे सो जहाँ बैठते अपना कुछ ना कुछ सामान भूल जाते। पत्नी की बात सुन सिर्फ हूँ कहते हुए मयंक ने उसकी बातों को अनसुना कर दिया। या उसे अपने पिता के मान सम्मान की पड़ी नहीं थी। हाँ हाँ भाभी, जरूर फेंकिए, पापा अब अपने सामान के जैसे बेकार जो हो गए हैं। बूढ़ा होना भी अभिशाप है तो उन्हें ये अभिशाप भोगना ही होगा ना। तेज आवाज में चिल्लाती हुई निशी अंदर आई। उसे क्या पता था कि मायके में आज उसे ये देखने को मिलेगा। अपने पापा जी के बारे में सब सुनकर खून खौल उठा उसका। कितने सारे उपहार और सौगात संग आई थी, सब हाथ से छूट गया। उसे देख प्रगति और मयंक अवाक से खड़े हो गए। वो निशी ऐसा कुछ नहीं, मैं तो मजाक कर रही थी। आओ ना अंदर। मजाक भाभी, ये सब मजाक था। पापा ने इस घर के एक एक ईंट को जोड़ा है, आपने नहीं। और आप आज उनके सामान को कहीं फेंक आने की मंशा रखती हैं। ये जो ड्राइंग रूम है ना, इसके एक एक चीज़ को पापा और माँ ने चुना है। इस घर के हर ईंट पर माँ पापा के कितने अरमान कुर्बान हुए हैं, आप कैसे जान पाओगी? और भैया आपको तो सब पता है ना, और आप चुप थे। उसकी बात सुन मयंक चुप हो गया, लेकिन प्रगति अब ये कुछ ज़्यादा ही लगा। ननद रानी, अब आप तो कहेंगी ना, आपके घर में दस नौकर जो हैं। यहाँ तो मुझे ही सब कुछ संभालना होता है। आपके सास ससुर का काम आपको नहीं करना होता तो आप क्या समझोगी? काम का बोझ हो तो ऐसी कड़वी बातें निकल आती हैं। अब छोड़ो ना ये सब, अंदर तो आओ। नहीं भाभी, आप गलत हैं। निशी आज भी माँ पापा का सारा काम खुद करती है। आप जानती हैं माँ बिस्तर पर हैं, उनके काम को नर्स तक नहीं रखा। जबकि मैंने कहा भी, तब इसने कहा, नहीं रवि, मैं माँ के लिए ये सब करना चाहती हूँ। क्योंकि मैंने माँ पापा को देखा है दादू और दादी के लिए करते हुए, अपने बच्चों में भी मैं ये संस्कार देना चाहती हूँ। कहते हुए घर के दामाद रवि भी ढेर सारे सामान का थैला पकड़े अंदर आए और सामान रखते हुए निशी का हाथ पकड़ उसे सोफे पर बिठा दिया। आंख से इशारा कर अब चुप रहने को भी कह दिया। रवि को देख मयंक की आंखें शर्म से झुक गईं। सब जानते थे रवि बहुत कम और नपा तुला बोलता था और बहुत सुलझा हुआ। कितनी बार तो उसने भाई भाभी के सामने निशी को ज़्यादा न बोलने की हिदायत दी थी।
एक बार वो प्रगति की तरफ मुड़ा, भाभी ये सब बातें आपके मुंह से अच्छी नहीं लगती। आप भी दो बेटों की माँ हैं, वो भी बड़े हो रहे हैं और आप भी कभी बूढ़े हो जाओगे, फिर सोचिए तो क्या होगा। प्रगति और मयंक ने सिर झुका लिया। कौन बूढ़ा हो रहा है भाई, मुझे भी बताओ। और मेरी बिटिया ऐसे मुंह फुलाए क्यों बैठी है? देखो मयंक, वहीं छोटी सी गोलू लग रही है ना। पगली प्रगति भी मेरी बेटी है, उसकी बातों को दिल से क्या लगाना। वो क्या सचमुच मुझे निकाल देगी? मुझे बुरा नहीं लगता, वो काम कर कर के थक जाती है तो बोलती है। और कुछ ही देर में शांत हो जाती है। शायद घर में उठे बवंडर को घर के मुखिया होने के नाते शांत करना चाहते थे वो, कहते हुए खिलखिलाने लगे आनंद जी। उनके कहे शब्द सुन प्रगति अंदर से कांप उठी, चेहरा स्याह सा हो गया, जाकर ससुर जी के पैरों में गिर पड़ी। बाबूजी मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं क्या क्या कहती हूँ और आप सच में बहुत पापिन हूँ। ये भी ना सोचा मेरे भी बच्चे हैं, मैं भी कभी बूढ़ी हो जाऊंगी। कहते हुए बिलख पड़ी प्रगति। आनंद जी ने उसे उठाया और स्नेह भरे हाथ उसके माथे पर फिरा दिए। निशी भी बिलखती हुई पापा के सीने से लग गई और प्रगति को अपने सीने से लगा। आनंद जी ने साबित कर दिया, माँ बाप अपने बच्चों की गलती को सुधार सकते हैं, चाहे बच्चा कितना भी गलत क्यों ना हो। अब तू क्यों सिर झुका के खड़ा है पगले? जानता हूँ एक बेटा कभी कभी मजबूर हो जाता है। उसे जीवन के हर पहलू से संतुलन बनाना होता है। इधर आ, कहते हुए बेटे को अपने गले से लगा, उसकी पीठ पर थपकी दे दी। ठीक है पापा, मैं चलता हूँ, शायद यहाँ मैं ही एक पराया हूँ। आपका आशीर्वाद सभी को मिला, मैं बेचारा, कहते हुए चेहरा बनाकर रवि उठ खड़ा हुआ। उसे देख आनंद जी खिलखिला पड़े। तेज कदमों से जाकर दामाद को अपने हाथों में भरकर बोले, आप तो हमारी शान हैं रवि बाबू। जाने कितने पूर्व जन्मों के कर्म थे जो आप इस जन्म में मुझे मेरे प्यारे बेटे के रूप में मिले। दोनों ने एक दूसरे की आंखों में देखा और दोनों की आंखें प्रेम रस से भीग गईं। कुछ ही देर में घर का माहौल इतना खूबसूरत हो गया देखने लायक, क्योंकि जिसने गलती की थी उसे एहसास हो गया था और बड़े होने के नाते आनंद जी ने उन्हें माफ़ी भी दे दी। क्योंकि रिश्ते के धागों में गांठ की गुंजाइश शायद नहीं दिखी। एक मौका हर रिश्ते को मिलना चाहिए। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।